सभी श्रोताओं को नमस्कार। आज का हमारा विषय है कक्षा आठ की इतिहास की पुस्तक का पांचवा अध्याय, जब जनता बगावत करती है, अठारह और उसके बाद। प्यारे बच्चों, आपने पिछले अध्यायों में पढ़ा होगा कि किस प्रकार ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार के लिए आती है, लेकिन जल्दी ही यहाँ अपना साम्राज्य स्थापित कर लेती है। आपने ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों और जनता पर उनके प्रभावों के विषय में पढ़ा है। इन नीतियों से राजाओं, रानियों, किसानों, जमींदारों, आदिवासियों, सिपाहियों सब पर तरह तरह के असर पड़े। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में साम्राज्य स्थापित करने के लिए न केवल भारतीय शासकों के साथ लड़ाइयां लड़ी, जैसा कि आपने प्लासी तथा बक्सर की लड़ाई के बारे में पढ़ा होगा। उन्होंने न केवल मराठों बल्कि दक्षिण में टीपू सुल्तान को भी परास्त किया। इसके अलावा साम्राज्य के विस्तार करने के लिए उन्होंने बहुत सी संधियां भी की। आपने सहायक संधि के विषय में पढ़ा हुआ। आपको यह भी पता है कि अठारह का विद्रोह अंग्रेजों के खिलाफ हुआ कोई पहला विद्रोह नहीं था, उससे पहले भी बहुत से विद्रोह हो चुके थे। आदिवासियों के विद्रोह, जिसे हम संथाल विद्रोह, नील विद्रोह के रूप में जानते हैं, हम पढ़ चुके हैं। इस अध्याय में हम उन कारणों को जानने की कोशिश करेंगे जिनकी वजह से अठारह का विद्रोह हुआ। हम यह भी पढ़ेंगे कि इस विद्रोह का स्वरूप क्या था, अर्थात इस विद्रोह में कौन-कौन लोग शामिल थे, यह विद्रोह किन-किन क्षेत्रों में फैला था। हम विद्रोह के प्रमुख केंद्रों के विषय में भी जानेंगे और यह भी जानेंगे कि विद्रोह का नेतृत्व कौन कर रहे थे। हम उन कारणों को भी समझने की कोशिश करेंगे जो विद्रोहियों की असफलता या कहिए अंग्रेजों की सफलता का कारण बने। आइए सबसे पहले हम उन घटनाओं को जानने की कोशिश करते हैं जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण बनी। विषय को आसान बनाने के लिए हम उन कारणों को मोटे तौर पर अलग-अलग हेडिंग के अनुसार समझने की कोशिश करते हैं, जैसे राजाओं, नवाबों और जमींदारों पे क्या असर पड़े, किसानों एवं आम जनता पे क्या असर पड़े, सिपाहियों पे क्या असर पड़े। सबसे पहले हम राजाओं, नवाबों एवं जमींदारों पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों के क्या असर या क्या प्रभाव पड़े, इसके विषय में जानते हैं। ऐसे प्रभाव जिनकी वजह से ये लोग ब्रिटिश कंपनी के खिलाफ हो गए और विद्रोह में शामिल हुए। आप लोगों ने पढ़ा है कि सत्रह में बक्सर की लड़ाई में कंपनी की सेना ने मुगल बादशाह, अवध के नवाब और बंगाल के नवाब तीनों की मिलीजुली सेना को परास्त कर दिया।
सत्रह में उसे बंगाल की दीवानी प्राप्त हो गई। दीवानी क्या है? दीवानी लगान या राजस्व इकट्ठा करने के अधिकार को कहते हैं। अर्थात लगान या कर इकट्ठा करने का अधिकार जो पहले बंगाल के नवाब के पास में था, उसके हाथों से वो छिन गया और अब ये कंपनी को प्राप्त हो गया। दूसरी बात, सत्रह में उस वक्त के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली द्वारा भारतीय शासकों के साथ सहायक संधि, सब्सिडरी अलायंस की गई। इस संधि ने भारतीय शासकों को कमज़ोर कर दिया। संधि की शर्तों के अनुसार भारतीय शासकों को अपनी सेना को भंग करना पड़ा तथा अपने दरबार में या कहिए अपने राज्य में भी ब्रिटिश सेना की एक टुकड़ी को रखना पड़ा, जिसका खर्चा भारतीय राजा को ही देना होता था। यानी एक ऐसी सेना का खर्च भारतीय शासक को उठाना था जिसकी स्वामी भक्ति अंग्रेज़ों के साथ रहनी थी। साथ ही साथ उनके दरबार में एक ब्रिटिश अधिकारी, जिसे रेजिडेंट कहा जाता था, कंपनी द्वारा तैनात कर दिया गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि राजाओं और नवाबों की ताकत बहुत कम हो गई। उनकी सत्ता और सम्मान दोनों खत्म होते जा रहे थे। वे दिन प्रतिदिन अंग्रेज़ों या कहिए ईस्ट इंडिया कंपनी पर आश्रित होते जा रहे थे। ऐसे ही एक और नीति है, लॉर्ड डलहौजी की विलय की नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ़ लैप्स। भारत में बहुत पुराने समय से ही एक परंपरा थी कि अपना पुत्र न होने पर दत्तक पुत्र दत्तक पुत्र का अर्थ है गोद लिया हुआ पुत्र, दत्तक पुत्र को भी सभी अधिकार मिल जाते थे। उसे सिंहासन का उत्तराधिकारी भी बनाया जा सकता था। लेकिन इस नीति के अनुसार जिन शासकों के अपने स्वयं के पुत्र नहीं थे, वहाँ गोद लिए हुए पुत्र को कंपनी ने उत्तराधिकारी मानने से मना कर दिया। और इस विलय की नीति के अनुसार बहुत सारे भारतीय राज्यों जैसे सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर, झांसी आदि को उन्होंने अपने अधीन कर लिया। इसके अलावा अब एक अवध का भी उदाहरण है। अवध उत्तर भारत का एक बहुत ही बड़ा और समृद्ध सूबा था। अंग्रेज़ अपनी शक्ति के नशे में इतने चूर थे कि उन्होंने अवध के ऊपर कब्जा करना चाहा और उन्होंने ये कहकर कि अवध का नवाब अवध का प्रशासन सही ढंग से नहीं चला पा रहा है, अवध का कंपनी के अंदर विलय कर लिया। और इन सबसे बड़ा एक उदाहरण है मुगल बादशाह का। इस टाइम तक मुगल बादशाह भले ही कमज़ोर हो चुके थे और वास्तविक सत्ता उनके पास नहीं रही थी, लेकिन फिर भी सैद्धांतिक रूप से वही देश के शासक समझे जाते थे। कंपनी ने मुगल बादशाह के नाम को सिक्कों से हटा दिया और उन्हें यह भी कह दिया कि जो उस टाइम बादशाह हैं, bahadur shah zafar, उनकी मृत्यु के बाद उनके परिवार को लाल किले को छोड़ना पड़ेगा और उनके उत्तराधिकारी बादशाह नहीं बल्कि राजकुमार कहलाएँगे।
इस प्रकार हमने देखा कि बहुत से राजा महाराजा, नवाब, बादशाह और छोटे बड़े जमींदार भी कंपनी का शासन आने के बाद अपनी सत्ता और सम्मान खोते जा रहे थे। लोगों में अपने पुराने शासकों के प्रति सहानुभूति का भाव था और कंपनी के प्रति उनमें असंतोष था। अब हम किसानों की बात करते हैं। आपने पढ़ा है कि दीवानी प्राप्त होने के बाद, दीवानी के विषय में एक बार मैं फिर से बता दूं, दीवानी लगान या कर इकट्ठा करने के अधिकार को कहते हैं, जो इस वक्त तक कंपनी को मिल चुका है। तो लगान ज्यादा इकट्ठे करने के लिए कंपनी ने बहुत सी भू राजस्व व्यवस्थाएं लागू की, जैसे स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी बंदोबस्त। व्यवस्थाएं बदलती रही, लेकिन किसान और जमींदार हर व्यवस्था में भारी भरकम लगान और कर वसूली से परेशान थे। समय पर लगान अदा नहीं करने की वजह से बहुत सारे जमींदारों की जमींदारियां कंपनी ने नीलाम कर दी। किसानों पर कर का भारी बोझ होने के कारण उन्हें कर्ज के लिए साहूकारों या महाजनों के पास जाना पड़ा और जब समय पे वे कर्ज अदा नहीं कर पाए तो बहुत सारे किसानों की जमीन उनके हाथों से निकल गई। यानी सीधा सा कारण है किसानों का कंपनी की नीतियों के खिलाफ होने का। आपने ब्रिटेन की फैक्ट्रियों में बनने वाले सामान के विषय में भी सुना होगा कि किस प्रकार अंग्रेजों की नीतियों ने भारतीय हथकरघा उद्योग की कमर तोड़ दी। भारतीय ग्रामीण अर्थव्यवस्था कंपनी के शासन में तहस नहस हो गई। किसानों, कारीगरों और जमींदारों सभी में ब्रिटिश कंपनी की आर्थिक नीतियों के खिलाफ भारी असंतोष था। हम सिपाहियों की बात करें, कंपनी के तहत काम करने वाले भारतीय सिपाहियों की असंतोष की अपनी वजह थी। वे अपने वेतन भत्तों और सेवा शर्तों के कारण परेशान थे। आपने देखा होगा कि भारत में कंपनी का शासन बंगाल से आरंभ हुआ, लेकिन जल्दी ही उसने एक बड़े क्षेत्र पर, जिसमें बर्मा, अफगानिस्तान जैसे क्षेत्र भी शामिल थे, उन पर उन्होंने कब्जा कर लिया। अब सैनिकों को दूर भेजा जाने लगा। बहुत से सैनिकों की ऐसी धार्मिक आस्था थी कि समुद्र पार जाने से उनका धर्म और जाति दोनों भ्रष्ट हो जाएंगे। यहां तक कि सिपाही भी अपने आप में कोई अलग मनुष्य नहीं थे, वो भी गांवों से ही संबंध रखते थे, उनके भी भाई बांधव किसान थे। स्वयं बहुत सारे सिपाही खुद भी किसान थे। गांव में होने वाले परिवर्तन, गांव में होने वाली जातियां भी किसानों में जिस तरीके से थी, उसी तरीके से सिपाहियों में भी वो गुस्से की वजह बन गई। आपने सहायक संधि के विषय में पढ़ा है कि किस प्रकार सहायक संधि के आने के बाद भारतीय शासकों को अपनी सैनिक टुकड़ियों को खत्म करना पड़ा।
लाखों की संख्या में ऐसे सिपाही जो अलग अलग राजाओं की सेनाओं में थे, वे बेरोजगार हो गए। सभी असंतोष से भरे थे। इन सैनिकों ने आगे चलकर विद्रोही सैनिकों का साथ दिया। हम कुछ और ऐसी बातें समझने की कोशिश करते हैं जो विद्रोह का कारण बनी, जिन्होंने भारतीय जनमानस में अंग्रेजों के प्रति भय व गुस्से को पैदा कर दिया था। अंग्रेज भारतीय समाज की कुछ व्यवस्थाओं में सुधार करना चाहते थे, जैसे सती प्रथा को रोकने के लिए, विधवा विवाह को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने कानून बनाए। अब ऐसे सुधारवादी कार्यों को भी भारतीय जनता ने संदेह की दृष्टि से देखा, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि अंग्रेज भारतीय धर्मों, चाहे वो हिंदू हों या मुस्लिम, उन्हें नष्ट करना चाहते हैं। अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को भी इसी नजर से देखा गया और लोगों का डर कोई बेवजह नहीं था। भारत में ईसाई मिशनरी धर्म का प्रचार कर रहे थे। कुछ ऐसे कानून भी बनाए गए जिससे ईसाई धर्म को अपनाना आसान हो गया और जो लोग धर्म परिवर्तन कर ईसाई बन जाते थे उन्हें अपने पुरखों की संपत्ति में भी अधिकार मिलने लगा। समाज में कंपनी द्वारा किए जा रहे इन बदलावों को बहुत से भारतीयों ने इसी रूप में देखा कि वो हिंदू और मुस्लिम दोनों के धर्म को भ्रष्ट और सामाजिक रीति रिवाज और परंपरागत जीवन शैली को नष्ट कर रहे हैं। अब हम एक ऐसा कारण देखते हैं जिसके तुरंत बाद विद्रोह शुरू हो गया। ऐसे कारण को तत्कालिक कारण कहते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों के खिलाफ गुस्सा और डर तो कंपनी के बंगाल पे कब्जे से ही शुरू हो गया था, यानी प्लासी की लड़ाई के बाद से ही, सत्रह सौ सत्तावन से ही। और ये विद्रोह की बात हो रही है अठारह सौ सत्तावन में, यानी लोगों में, राजाओं में, नवाबों में, सिपाहियों में गुस्सा तो शुरू से ही है, लेकिन जरूरत किस चीज की थी? एक ऐसे कारण की जिससे विद्रोह शुरू होना है, उसे ही हम तत्कालिक कारण कहते हैं। चलिए देखते हैं कि विद्रोह की शुरुआत कैसे हुई और उसके बाद की घटनाओं पे हम नजर डालते हैं। कंपनी ने अपनी सेना में एक नई राइफल शामिल की जिसे एनफील्ड राइफल कहा जाता था। उसके कारतूस के विषय में सिपाहियों को यह जानकारी मिली कि उसके कारतूस पे गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया है। गाय को हिंदू पवित्र मानते थे और मुस्लिम सुअर को घृणा की दृष्टि से देखते थे। मेरठ में सिपाहियों ने चर्बी वाले कारतूसों को चलाने से मना कर दिया। यह मई अठारह सौ सत्तावन की बात है। नतीजा यह हुआ कि पिचासी सिपाहियों को नौकरी से निकाल दिया गया और उन्हें दस-दस साल की सजा दी गई।
लेकिन इसका असर दूसरे सिपाहियों पे यह हुआ कि उन्होंने जेल पे धावा बोल दिया, बंद सिपाहियों को आज़ाद करा दिया और अपने अंग्रेज़ अफसरों को हमला करके मार दिया। उन्होंने बंदूक और हथियार अपने कब्जे में ले लिए, अंग्रेज़ों की इमारतों और संपत्तियों पे आग लगा दी और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ युद्ध का ऐलान कर दिया। सिपाहियों ने अब यह ठान लिया कि उन्हें भारत से अंग्रेज़ी शासन को खत्म करना है। लेकिन अब उनके समक्ष यह सवाल था कि अंग्रेज़ों के जाने के बाद यहाँ पे शासन कौन चलाएगा? और इसका जवाब भी सिपाहियों ने ढूंढ लिया। वो मुगल सम्राट bahadur shah zafar को देश का शासन सौंपना चाहते थे। हम देखेंगे कि ज़्यादातर जगह विद्रोहियों का नेतृत्व पुराने राजाओं या जमींदारों के द्वारा ही किया गया। उसी रात, यानी 10 मई अठारह की रात, मेरठ से सिपाही दिल्ली के लिए रवाना हो गए। दिल्ली के सिपाहियों को जैसे ही मेरठ के सिपाहियों की आने की खबर लगी, उन्होंने भी बगावत कर दी। वहाँ भी अंग्रेज़ अफसरों को मारा गया, हथियार गोला बारूद कब्जे में कर लिया गया, अंग्रेज़ी इमारतों के आग लगा दी गई और बूढ़े बादशाह bahadur shah zafar को उन्होंने अपना नेता घोषित कर दिया। bahadur shah zafar ने देश भर के शासकों और जमींदारों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने की अपील की। और उसका नतीजा ये हुआ, जैसा कि आप पढ़ चुके हैं, कंपनी के शासन की वजह से अपनी सत्ता खो चुके या फिर ऐसे शासक जिनके अधिकार और सम्मान को कंपनी की वजह से ठेस लगी थी, विद्रोह में शामिल हुए। इस प्रकार एक के बाद एक बहुत सी रेजिमेंटों में सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया और वे दिल्ली, कानपुर, लखनऊ जैसे मुख्य केंद्रों पर दूसरी टुकड़ियों का साथ देने के लिए निकल पड़े। अब हम क्या देखते हैं कि वह विद्रोह जिसकी शुरुआत सैनिकों के द्वारा की गई थी, मेरठ से हुई है, मेरठ के सैनिकों के द्वारा, उसमें जल्दी ही स्थानीय नेता, जमींदार, मुखिया और यहाँ तक कि आम लोग और किसान भी शामिल हो गए। आइए अब हम विद्रोह के प्रमुख केंद्रों और उनके नेताओं के विषय में पढ़ते हैं। जैसा कि आपने दिल्ली में देखा, विद्रोहियों ने अपना नेता bahadur shah zafar को चुना और केवल विद्रोहियों ने ही नहीं, पूरे भारत भर के विद्रोहियों के नेताओं ने भी उन्हें अपना नेता माना। दूसरा, कानपुर से पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र, यानी गोद लिए हुए पुत्र nana sahib, जिन्हें कंपनी ने दत्तक पुत्र होने की वजह से पेंशन देने से मना कर दिया था, उन्होंने विद्रोह की कमान अपने हाथ में ले ली और ब्रिटिश सैनिकों को कानपुर से खदेड़ दिया और खुद को पेशवा घोषित कर दिया।
अवध में नवाब वाजिद अली शाह को कुप्रशासन का आरोप लगाकर अवध की सत्ता कंपनी ने अपने हाथ में ले ली थी। वहां अवध की राजधानी लखनऊ में वाजिद अली शाह के बेटे बिरजिस कद्र को नया नवाब घोषित किया गया। वहां विद्रोहियों की कमान बिरजिस कद्र की मां बेगम हजरत महल के हाथ में थी। nana sahib के सेनापति तात्या टोपे वो लक्ष्मीबाई का साथ दे रहे थे। उत्तर प्रदेश के फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने भविष्यवाणी की कि अंग्रेजों का शासन जल्दी ही खत्म हो जाएगा। अपने हजारों समर्थकों के साथ उन्होंने भी लखनऊ जाकर अंग्रेजों से लोहा लिया। बरेली में बख्त खान और बिहार में एक बूढ़े जमींदार कुंवर सिंह विद्रोही सिपाहियों के नेता थे। इनके अलावा भी उत्तर भारत के एक बहुत बड़े हिस्से में विद्रोह हुआ। आप अपनी पुस्तक में देखेंगे कि इन केंद्रों के अलावा भी बहुत से केंद्र थे, जैसे वर्तमान मध्य प्रदेश में जबलपुर, सागर, महू, नीमच, पाकिस्तान में सियालकोट, लाहौर, पंजाब में जालंधर और फिरोजपुर, बिहार में दानापुर, उत्तर प्रदेश में बनारस, जौनपुर, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, आजमगढ़, गोंडा, नवाबगंज, मुरादाबाद, सहारनपुर, बुलंदशहर, अलीगढ़, मैनपुरी। हम देखते हैं कि आरंभिक दौर में बड़ी संख्या में विद्रोही और विद्रोही नेता अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह में शामिल हुए। इसका एक कारण भी था कि विद्रोहियों के मुकाबले अंग्रेजों की संख्या बहुत कम थी और बहुत से मोर्चों पे अंग्रेज हार भी गए थे। इससे लोगों को यकीन होने लगा कि भारत से अंग्रेजों का शासन खत्म हो जाएगा और उनमें आत्मविश्वास जगा और नतीजा ये हुआ कि पूरा उत्तर भारत अंग्रेजों के हाथ से निकलता जा रहा था। आइए अब हम उन कारणों को समझने की कोशिश करते हैं जिसकी वजह से अंग्रेज विद्रोह को कुचलने में कामयाब रहे और ऐसे इलाके जो उनके हाथ से निकल गए थे उन्हें वो फिर से अपने कब्जे में कर सके। पहला कारण तो ये कि इतनी हार के बाद भी अंग्रेजों ने हिम्मत नहीं छोड़ी और उन्होंने पूरी ताकत के साथ विद्रोह को कुचलने का फैसला लिया। इसके लिए बड़ी संख्या में उन्होंने इंग्लैंड से फौज भी मंगवाई। दूसरा, भारतीयों में डर पैदा करने के लिए उन्होंने कठोर से कठोर सजाएं दी, विद्रोहियों में डर पैदा करने के लिए। मुगल बादशाह bahadur shah zafar को उन्होंने कैद कर लिया, उन्हें आजीवन कारावास की सजा दी गई, उनके बेटों को उनकी आंखों के सामने ही मार दिया गया और उनकी पत्नी बेगम जीनत महल के साथ उन्हें रंगून की जेल में भेज दिया गया। वहीं बाद में चल के उनकी मृत्यु हो गई। भयानक सजाओं का विद्रोहियों पर बड़ा असर पड़ा, वो विद्रोह को छोड़ के भागने लगे। तीसरा, विद्रोहियों की सेना अंग्रेजों की सेना के मुकाबले प्रशिक्षित नहीं थी। जहां अंग्रेजी सेना के अंदर प्रशिक्षित लोग थे, वहीं विद्रोहियों की सेना के अंदर किसान, आम आदमी, वो लोग भी शामिल थे, वो अंग्रेजों की सेना का मुकाबला नहीं कर पाए। चौथा, बहुत से भारतीय राजा ऐसे थे जो इस विद्रोह के टाइम में भी विद्रोहियों का साथ ना देकर अंग्रेजों का साथ दे रहे थे। इससे विद्रोह को दबाने के अंदर बड़ी सफलता मिली अंग्रेजों को। यकीनन अगर सभी भारतीय जागीरदार, राजा, नवाब मिलजुल कर अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करते तो अंग्रेज कभी भी भारत में नहीं टिक पाते। पांचवा, जैसा कि हमने देखा कि आरंभिक विद्रोह में जब सफलता मिल रही थी तो सभी सैनिक छावनियों में विद्रोह आरंभ हो गया। आम आदमी और किसान भी इस विद्रोह में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने लगे। लेकिन जब आगे चलकर कंपनी या अंग्रेज विद्रोहियों को परास्त कर रहे थे तो विद्रोहियों के हौसले टूटने लगे, उनकी हिम्मत टूटने लगी। बहुत सारे लोगों ने विद्रोहियों का साथ छोड़ दिया। एक और कारण है कि अंग्रेजों ने ऐसे वक्त में बड़ी समझदारी और चालाकी से काम लिया। उन्होंने लोगों का विश्वास जीतने का हर संभव प्रयास किया। उन्होंने वफादार जमींदारों और राजाओं के लिए इनामों का ऐलान किया। उन्हें बहुत सारे आश्वासन दिए गए। इस प्रकार एक बड़ी संख्या को वो अपना अपने पक्ष में करने में सफल रहे और लगभग दो वर्ष के अंतराल पे वो सारा क्षेत्र जो विद्रोहियों के कब्जे में चला गया था, अंग्रेजों ने फिर से उसे जीत लिया। आइए आखिर में अब हम संक्षेप में देखते हैं कि आज हमने क्या सीखा। हमने अठारह के विद्रोह के कारण पढ़े थे और ये भी देखा था कि समाज के अलग अलग वर्गों पर कंपनी की नीतियों के अलग अलग असर पड़े थे और अलग अलग वर्गों का कंपनी के प्रति नाराज होने का कारण अलग अलग था। जैसा कि हमने देखा, बहुत से राजाओं के राज्य उनसे छिन गए थे, बहुत से जमींदारों की जमींदारियां छिन गई थी। हमने अवध का उदाहरण देखा कि अवध पर कुप्रशासन का आरोप लगाकर उसका विलय कर लिया गया। हमने ऐसे बहुत सारे राज्य देखे जहां दत्तक पुत्र थे और कंपनी ने वहां के जो उनके उत्तराधिकारी जिन्हें वो कह रहे थे उन्हें उत्तराधिकारी मानने से मना कर दिया। हमने मुगल बादशाह का उदाहरण देखा कि उन्हें लाल किला खाली करने के लिए कह दिया गया। bahadur shah zafar के उत्तराधिकारियों के लिए कह दिया गया कि उन्हें बादशाह नहीं कहा जाएगा। हमने ऐसा भी देखा कि सहायक संधि की शर्तों की वजह से वास्तविक सत्ता जो है भारतीय राज्यों के हाथ से चली गई थी और सत्ता किसके पास में आ गई थी? कंपनी के पास में आ गई थी। हमने ये भी देखा कि ऐसी भूराजस्व व्यवस्थाएं थी कि जमींदारों की जमींदारियां छिन गई थी। अगर हम सिपाहियों की बात करें तो उनके भी नाराज होने के अपने कारण थे। सेवा शर्तें कुछ ऐसी थी, कुछ वेतन को लेकर के था। अगर धार्मिक भी हम देखें कि जब कंपनी का शासन बढ़ गया तो उन्हें दूर दराज जाना पड़ा। बहुत से ऐसे सैनिक थे जिनकी धार्मिक मान्यता थी कि उन्हें समुद्र पार करने से उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, तो वो भी कंपनी के शासन से नाराज़ थे। किसान थे, किसानों पे लगान का बोझ बढ़ता जा रहा था, उनकी जमीनें चली गई थी, भारतीय हथकरघा उद्योग जो है नष्ट हो गया था, भारतीय आत्मनिर्भर ग्रामीण अर्थव्यवस्था का पतन होता जा रहा था। यानी हर बहुत सारे ऐसे कारण थे। समाज का एक ऐसा तबका था जो अंग्रेज़ों की सुधार की नीतियाँ हैं, चाहे वो सती प्रथा का अंत करने के लिए नियम बनाए, चाहे विधवा पुनर्विवाह के लिए नियम बनाए जाएँ, इन्हें भी भारतीय धर्म और भारतीय संस्कृति के खिलाफ कंपनी का प्रचार वो बता रहे थे। अंग्रेज़ी शिक्षा को भी इसी रूप में देखा गया। कुछ ऐसे भी कार्य थे जो संदेह पैदा करते थे, जैसे ईसाई मिशनरी थे, वो धर्म का प्रचार कर रहे थे। बहुत सारी ऐसी छूट उनको दे दी गई थी ईसाई लोगों के लिए कि अगर वो धर्म परिवर्तन भी कर रहे हैं तब भी उनके अधिकार बरकरार रहेंगे। और एक हमने आखिर में तत्कालिक कारण पढ़ा कि किस प्रकार चर्बी वाले कारतूस हैं जिन्हें मेरठ में सिपाहियों से, सिपाहियों ने चलाने से मना कर दिया। इसके बाद में हमने विद्रोह के प्रमुख नेताओं के बारे में पढ़ा और प्रमुख केंद्रों के बारे में भी पढ़ा। बच्चे इन क्षेत्रों को मानचित्र में ढूँढने का प्रयास करेंगे जो विद्रोह के प्रमुख केंद्र हैं। इन्हें दिल्ली, दिल्ली में bahadur shah zafar थे। मेरठ, मेरठ दिल्ली से सटा हुआ है उत्तर प्रदेश में, और यहाँ से विद्रोह की शुरुआत हुई थी। झांसी ये उत्तर प्रदेश में है और मध्य प्रदेश से सटा हुआ है, यहाँ रानी लक्ष्मीबाई थी। कानपुर ये उत्तर प्रदेश के लगभग मध्य में है, यहाँ पे विद्रोहियों के नेता nana sahib थे। लखनऊ ये भी उत्तर प्रदेश के लगभग मध्य में है, यहाँ बेगम हजरत महल थी। बरेली ये भी उत्तर प्रदेश में है, यहाँ पे नेता बख्त खां थे। फैजाबाद ये पूर्वी उत्तर प्रदेश में है, पूर्वी उत्तर प्रदेश का अर्थ है बिहार से सटा हुआ उत्तर प्रदेश। यहाँ पे विद्रोहियों के नेता थे मौलवी अहमदुल्ला शाह। पश्चिमी बिहार, पश्चिमी बिहार का अर्थ है उत्तर प्रदेश के साथ में सटा हुआ बिहार। यहाँ पे हमने पढ़ा है कि कुंवर सिंह यहाँ पे जो जागीरदार थे बूढ़े, वो यहाँ पे विद्रोहियों के नेता थे। और आखिर में हमने उन कारणों को भी पढ़ा कि किस प्रकार अंग्रेज दोबारा से विद्रोहियों ने जिन क्षेत्रों को जीत लिया था, विद्रोह को दबाने में और उन क्षेत्रों को जीतने में किस प्रकार से कंपनी सफल रही। इसमें दो तीन बातें जैसे प्रमुख हैं कि एक तो उन्होंने हार नहीं मानी कंपनी ने, विद्रोहियों को दबाने के लिए उन्होंने एक बड़ी संख्या में इंग्लैंड से फौज मंगाई और इनकी फौज जो थी प्रशिक्षित थी, जबकि भारतीय विद्रोहियों की जो सेना थी उसमें सब तरह के लोग थे, प्रशिक्षित भी थे और साथ में किसान और आम आदमी भी थे। वो आधुनिक हथियारों से लैस ब्रिटिश सेना का मुकाबला नहीं कर पाए। एक हमने देखा प्रमुख कारण था कि यहाँ के जो देसी राजा थे बहुत से, उन्होंने विद्रोहियों का साथ ना देकर के अंग्रेजों का साथ दिया। ऐसे में अंग्रेजों के लिए बड़ा आसान हो गया विद्रोह को कुचलना। फिर उन्होंने कुछ ऐसे हथकंडे अपनाए, जैसे उन्होंने कठोर से कठोर सजा देनी शुरू की, लोगों में डर पैदा कर दिया। दूसरा, प्रलोभन भी दिया, बहुत सारे लोगों को अपने साथ मिला लिया। और इस तरीके से हम देखते हैं कि विद्रोहियों ने जो एक डेढ़ साल के अंदर जिन क्षेत्रों को जीता था या विद्रोहियों की जो उम्मीदें थी, उनको कंपनी ने एकदम कुचल के रख दिया और दोबारा से जो है अपना शासन वापस स्थापित कर दिया। तो आज के अध्याय में बस इतना ही। हम आज की चर्चा यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।